Hey everyone, welcome back to another video of life science zoology. इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं air Pollution के बारे में। लास्ट वीडियो में हमने डिस्कस किया था वाटर Pollution क्या होता है, हमने पॉल्यूटेंट्स के बारे में पढ़ा था, पॉल्यूटेंट्स क्या होते हैं, ऐसे कुछ एजेंट जो कि Pollution को कोज करते हैं हम उन्हें पॉल्यूटेंट्स बोलते हैं। आज का हमारा टॉपिक है Air Pollution. तो Air Pollution होता क्या है, Air Pollution के causes यानी कि किन कारणों की वजह से Air Pollution होता है, इफेक्ट यानी कि प्रभाव क्या क्या होते हैं Air Pollution के, और control measures यानी कि किस तरीके से Air Pollution को कंट्रोल किया जा सकता है, वो सब हम इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं। तो सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे Air Pollution क्या होता है। Any quantitative as well as qualitative changes in normal composition of air. तो जो नॉर्मल कॉम्पोजिशन होती है एयर की, अगर उसमें किसी भी तरीके का quantitative as well as qualitative change अगर आ जाए और वो जो चेंज होगा वो एक तरीके से हार्मफुल इफेक्ट करेगा, नेगेटिव इफेक्ट करेगा लाइफ को, ह्यूमन लाइफ को, प्लांट लाइफ को या फिर एनिमल लाइफ को, उसे हम कहेंगे Air Pollution. क्वांटिटेटिव चेंज से आप क्या समझते हो? हमने क्वांटिटेटिव पॉल्यूटेंट्स के बारे में पढ़ा था। फॉर एग्जाम्पल हम सी ओ टू की अगर हम बात करें तो जो नॉर्मल कॉम्पोजिशन होता है सी ओ टू का एनवायरनमेंट के अंदर वो ज़रूरी भी होता है, लेकिन अगर उसका कॉम्पोजिशन या फिर उसका जो परसेंटेज है एनवायरनमेंट में वो इंक्रीज़ हो गया तो वो एज अ पॉल्यूटेंट भी एक्ट करने लगता है। ठीक है, तो उसे हम बोलेंगे क्वांटिटेटिव पॉल्यूटेंट, क्योंकि जब उसकी क्वांटिटी इंक्रीज हो गई, ठीक है, तभी वो एज अ पॉल्यूटेंट एक्ट कर रहा है। अगर हम बात करें क्वालिटेटिव पॉल्यूटेंट की, तो इससे फ़र्क नहीं पड़ता, ये मैटर नहीं करता कि उसकी क्वांटिटी कितनी है। अगर वो बहुत ही कम अमाउंट में या बहुत ही कम क्वांटिटी में भी प्रेजेंट है तो भी वो एज ए पॉल्यूटेंट ही एक्ट करता है। ठीक है, तो ये डिफरेंस होता है क्वांटिटेटिव पॉल्यूटेंट और क्वालिटेटिव पॉल्यूटेंट में। तो जो नॉर्मल कॉम्पोजिशन होता है एयर का, अगर उसमें किसी भी तरीके का चेंज आ जाता है, चेंज की अगर हम बात करते हैं मतलब हम कंपैरिजन कर रहे हैं नॉर्मल वैल्यू से जो चेंज हुआ उससे हम कंपेयर कर रहे हैं। ठीक है, तो किसी भी तरीके का क्वांटिटेटिव और क्वालिटेटिव चेंज अगर हो जाता है नॉर्मल कॉम्पोजिशन जो होती है एयर की, और वो जो चेंज है वो एक तरीके से इंजीरियस होता है, हार्मफुल होगा ह्यूमन लाइफ के लिए, प्लांट लाइफ के लिए, एनिमल लाइफ के लिए या प्रॉपर्टी के लिए, हम उसे क्या कहेंगे, Air Pollution. ठीक है, तो ह्यूमन लाइफ को इफेक्ट कर रहा है समझ में आता है, प्लांट को इफेक्ट कर रहा है, एनिमल को इफेक्ट कर रहा है, मतलब लाइफ को इफेक्ट कर रहा है, लेकिन प्रॉपर्टी को किस तरीके से इफेक्ट कर रहा है। फॉर एग्जाम्पल ये कोई भी प्रॉपर्टी है, ठीक है, और यहाँ पे पॉल्यूटेंट्स की लेयर है, ठीक है, यहाँ पे पॉल्यूटेंट पार्टिकल की लेयर है। जैसे ही बारिश होती है ये वाटर के साथ में मिक्स होकर किसी भी तरीके का कंपाउंड फॉर्म करेंगे, ठीक है। ये कंपाउंड जो होगा वो इफेक्ट करेगा प्रॉपर्टी को, ठीक है, इसको ये हार्मफुल इफेक्ट करेगा, ठीक है। तो इस तरीके से जो Air Pollution है वो किसको कंट्रोल इफेक्ट कर रहा है, ह्यूमन लाइफ को भी इफेक्ट कर रहा है, प्लांट्स को भी इफेक्ट कर रहा है, एनिमल्स को भी इफेक्ट कर रहा है और प्रॉपर्टी को भी इफेक्ट कर रहा है। अब हम पढ़ते हैं causes, किन कारणों की वजह से Air Pollution होता है। इसको हमने फर्दर दो कैटेगरी में डिवाइड कर रखा है, सस्पेंडेड पार्टिकल मैटर जिसमें हम सॉलिड और लिक्विड के बारे में डिस्कस करेंगे। ये जो पॉल्यूटेंट्स होते हैं इनका जो साइज होगा वो कितना होगा, डायमीटर जो होगा 0.02 माइक्रोमीटर से लेकर के 100 माइक्रोमीटर तक इसका डायमीटर होगा। वहीं पे अगर हम गैसेस पॉल्यूटेंट्स की बात करें तो इसमें हम सिर्फ गैसेस को कंसिडर कर रहे हैं, ठीक है। तो फर्दर हमने इसको दो कैटेगरी में डिवाइड कर रखा है, सस्पेंडेड पार्टिकल मैटर और गैसेस पॉल्यूटेंट्स। अब हम पढ़ते हैं सस्पेंडेड पार्टिकल मैटर्स की अगर हम बात करें तो इसमें भी फर्दर दो तरीके से नेचुरल सोर्सेज और man made, man made sources को हमें डिस्कस करना है। नेचुरल सोर्सेज क्या होते हैं? वॉल्केनिक इरप्शन, यानी कि जो ज्वालामुखी होता है उससे जो भी सॉलिड या फिर लिक्विड जो निकलता है वो भी Air Pollution को कोज करता है। मैन मेड सोर्सेज जो होते हैं यानी कि जो इंडस्ट्रीज़ की अगर हम बात करें तो बहुत ही लार्ज स्केल में इंडस्ट्रीज जो है वो Air Pollution को कोज करती है, वाटर Pollution को भी कोज करती है, ठीक है। तो इंडस्ट्रीज जो होती हैं वो सबसे ज़्यादा Pollution को कोज करेंगे। जो भी हम Pollution पढ़ेंगे उसमें आपको इंडस्ट्रीज जो है एज ए कोज ज़रूर नज़र आएगा। गैसेस पॉल्यूटेंट्स की अगर हम बात करें तो नेचुरल सोर्सेज होते हैं फॉरेस्ट फायर, जो जंगल होते हैं उनमें उनमें अगर आग लग जाती है तो वो बहुत बड़े पैमाने पे Air Pollution cause करते हैं। सेकंड है man made sources. Man made sources की अगर हम बात करें बर्निंग ऑफ वुड, तो ये एक एग्जांपल है। लेकिन अगर आप कुछ भी जलाते हो, ठीक है, तो वो सब जो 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 भी चीज़ आप बर्न करते हो फाइनली वो क्या कोज करता है, Air Pollution ही कोज करता है। ये कुछ कारण हो गए Air Pollution के। अब हम पढ़ते हैं इफेक्ट क्या क्या होते हैं, ठीक है, उनके प्रभाव क्या क्या होते हैं, Air Pollution का प्रभाव क्या क्या होता है लाइफ के ऊपर। Harmful for aquatic life. Aquatic life की अगर हम बात करें तो जो एक्वेटिक प्लांट जो होते हैं, एक्वेटिक एनिमल जो होते हैं, उनको भी वो इफेक्ट करेगा। किस तरीके से? क्योंकि जो एयर है वो पोल्यूटेड है, ठीक है, तो एक तरीके से पोल्यूटेड एयर को अंदर ले रहे हैं, ठीक है, और वो डेफिनेटली उनके अंदर प्रॉब्लम को क्रिएट करने वाला है। नेक्स्ट है इफेक्ट ऑन मटेरियल। अभी जो हमने देखा कि जो इन्वायरमेंट है उसमें एक पॉल्यूटेंट की लेयर जो है वो बन चुकी है, वाटर के साथ में मिक्स हो गए, वो किसी भी तरीके का कंपाउंड फॉर्म करेगी और वो जो कंपाउंड है वो क्या करेगा, इफेक्ट करेगा प्रॉपर्टी को। तो डायरेक्टली या इनडायरेक्टली Air Pollution जो है वो सबको ही इफेक्ट कर रहा है।
नेक्स्ट आता है रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम इन ह्यूमंस। तो आज के टाइम में कुछ रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम जैसे कि अगर हम अस्थमा की बात करें तो बहुत ही नॉर्मल डिजीज हो हो चुकी हैं, ठीक है, क्योंकि जो gas हम अंदर ले रहे हैं, ठीक है, वो सारे के सारी एयर जो है वो पोल्यूटेंट है, जिसकी वजह से हमारे अंदर बहुत सारे रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर्स हो रहे हैं। ग्लोबल वार्मिंग की अगर हम बात करें तो कुछ ऐसी गैसेस होती हैं जो हीट पैदा करती हैं। फॉर एग्जांपल ये प्लेनेट है तो कुछ गैसेस एग्जांपल के तौर पे हम ले रहे हैं सी ओ टू। इनका जो प्रॉपर्टी होता है ये होता है कि हीट को ट्रैप्ड कर लेते हैं अंदर, लेकिन बाहर नहीं जाने देते, ठीक है, जिसकी वजह से क्या होता है, हम अर्थ की बात करें तो यहाँ पे सनलाइट तो आ चुकी है अंदर, लेकिन ये बाहर नहीं जा पा रही, एस्केप नहीं कर पा रही, जिसकी वजह से यहाँ का जो टेम्परेचर है वो बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो जाता है, जिसे हम बोलते हैं ग्लोबल वार्मिंग। ये बहुत बड़ा टॉपिक है जिसको हम कभी अलग वीडियो में कंप्लीट तरीके से डिस्कस करेंगे, ठीक है। अब हम देखते हैं कंट्रोल मेजर, किस तरीके से हम Air Pollution को कंट्रोल कर सकते हैं। प्लांटेशन, तो किसी भी तरीके के Pollution की अगर हम बात करें, ठीक है, भले वो नॉइज़ Pollution हो, भले वो वाटर Pollution हो, भले वो Air Pollution हो, ठीक है, उसमें जो है प्लांट्स उसको कंट्रोल करने में बहुत बड़ा योगदान देते हैं। जितना आप प्लांट लगाएंगे, जितना आप प्लांटेशन करेंगे, उतना बेनिफिशियल होगा ह्यूमन लाइफ के लिए, ठीक है। तो अगर हम ज़्यादा से ज़्यादा प्लांट लगाएंगे तो बहुत हद तक हम Air Pollution को कंट्रोल कर सकते हैं, वाटर Pollution को भी हम कंट्रोल कर सकते हैं। और जो वुड होता है बहुत अच्छा एब्जॉर्ब करता है नॉइज़ को भी, तो नॉइज़ Pollution को भी कम करेगा। सेकंड आता है nuclear exposure and war should be stopped, ठीक है। तो जितने भी ये युद्ध होते हैं जिसमें न्यूक्लियर एक्सपोजर होता है, ये बहुत बड़ी तादाद में जो है Air Pollution को कोज करता है। तो हमें कोशिश करनी चाहिए, ऑल्दो ये हमारे पर्सनली हम इसको कंट्रोल नहीं कर सकते, बट फिर भी ये जो न्यूक्लियर एक्सपोजर होते हैं और जो वॉर होते हैं ये रोक देने चाहिए, ठीक है। थर्ड आता है मॉडिफिकेशन ऑफ प्रोसेस और इक्विपमेंट अल्टरनेशन। तो आज जैसे जैसे डेवलपमेंट हो रहा है, बहुत ज़्यादा सुविधाएं बढ़ रही हैं। पहले के टाइम में लकड़ियाँ जला के खाना बनाया जाता था, आज के टाइम में उसके बाद स्टोव जो है वो आ गए, ठीक है। आज के टाइम में हम इंडक्शन का यूज़ कर रहे हैं, हम गैस का यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। तो उससे जो Pollution है वो बहुत कम हुआ है, ठीक है। तो ये एक ड्रास्टिक चेंज आया है, क्योंकि ये अगर ये हर कोई अपना रहा है तो ये बहुत बड़े लार्ज स्केल पे जो है चेंज लेकर आया है, ठीक है। तो जैसे जैसे मॉडिफिकेशन हुआ है इक्विपमेंट्स का, उसी तरीके से जो है Air Pollution को हम काफ़ी हद तक कंट्रोल कर पा रहे हैं। सस्टेनेबल मोबिलिटी की अगर हम बात करें तो पर्सनल व्हीकल का जो यूज़ करते हैं लोग, जैसे चार लोग जा रहे हैं, अलग अलग गाड़ियाँ लेके जा रहे हैं, लेकिन वही चार लोग एक साथ बैठ करके एक ही कार को शेयर भी कर सकते हैं, या हम पब्लिक ट्रांसपोर्टेशन का भी यूज़ कर सकते हैं। अगर थोड़ी दूर हम जाना है तो हम साइकिल का भी यूज़ कर सकते हैं या बाय फुट भी जा सकते हैं। तो ये चीज़ें हम अपने आप में चेंज ला के कर सकते हैं, जो कि अगर हर कोई ये चीज़ें अपनाने लगा तो बहुत बड़ा बड़े स्केल पे जो है ये चेंज हमें देखने को मिलेगा और काफ़ी हद तक हम Air Pollution को कंट्रोल कर सकते हैं, ठीक है।
तो ये हमने पढ़ा Air Pollution क्या होता है, किन कारणों की वजह से होता है, इफेक्ट क्या क्या होते हैं Air Pollution के और किस तरीके से हम Air Pollution को कंट्रोल कर सकते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही। Thank you so much for watching this video and I will see you in the next video.